आपने नाम सुना होगा sandeep maheshwari और vivek bindra के बारे में। जैसे उसमें एक दो लड़के आते हैं, एक बताता है कि किसी यूट्यूबर ने उन्हें अपना एक कोर्स पचास हज़ार रुपये में बेचा था और उस कोर्स की कोई वैल्यू नहीं है और उसका उसे कोई फ़ायदा नहीं मिला। एक ज़िंदगी जीने की मोटिवेशन लोगों को देता है और एक व्यापार की मोटिवेशन देता है। दोनों ही मोटिवेशनल स्पीकर। लोग ज़्यादा मेहनत नहीं करना चाहते, फ्री में कामयाब होना चाहते हैं, वही ऐसे स्कैम्स के शिकार होते हैं। उन्हीं को लगता है कि पैसा कमाना बड़ा आसान है। मोटिवेशन क्या है? आपके दिमाग के अंदर, आपके ब्रेन में डोपामिन को शब्दों से बढ़ाने का एक तरीका है। अब देखो, सोशल मीडिया की जो लाइफ है उसके ऊपर मैं ज़्यादा एक्टिव तो नहीं रहता हूँ, लेकिन अगर आप सोशल मीडिया की दुनिया में बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, सोशल मीडिया देखते रहते हैं, तो आपने हाल ही में एक दो दिन पहले यूट्यूब के ऊपर जो दो यूट्यूबर हैं, एक मोटिवेशनल स्पीकर है और एक बिजनेस कोच है, उनकी एक काफ़ी वीडियोस वायरल हो रही हैं, लड़ाई चल रही है, है ना। आपने नाम सुना होगा sandeep maheshwari और vivek bindra के बारे में। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि sandeep maheshwari जो हैं वो एक मोटिवेशनल स्पीकर हैं, है ना, और vivek bindra जो हैं वो एक बिजनेस कोच हैं। दोनों के पास ही करोड़ों की संख्या में फॉलोअर्स हैं, अच्छे इनको सुनने वाले हैं। जो sandeep maheshwari हैं वो अपने मोटिवेशनल वीडियोस के कारण यूट्यूब और सोशल मीडिया के ऊपर मशहूर हैं। उनके जो मोटिवेशनल वीडियोस लोगों तक वो पहुंचाते हैं उनको काफ़ी पसंद आते हैं, है ना। और जो vivek bindra हैं वो बिजनेस कोच हैं, वो बिजनेस के बारे में दो लोगों को सिखाते हैं। ध्यान दो तो दोनों ही मोटिवेशनल स्पीकर ही हैं, दोनों ही लोगों को मोटिवेट करते हैं, मोटिवेशन देते हैं। लेकिन इनके बीच में जो कंट्रोवर्सी चल रही है वो कारण है कि कई लोग ऐसी चीज़ों के शिकार होते हैं। जब हम ऐसी किसी न्यूज़ को सुनते हैं, जब आप ऐसी खबरें पढ़ते हो या ऐसी कोई न्यूज़ सुनते हो, तो आप देखोगे ऐसी खबरों को ज़्यादा डिटेल में नहीं बताया जाता है। सिर्फ ऊपर ऊपर से जिसके अंदर, जिसके बीच में कंट्रोवर्सी चल रही है उनके बारे में आपको थोड़ा-थोड़ा बताया जाता है, थोड़ी सी न्यूज़ दिखाई जाती है और वहीं पर मामला ख़त्म कर दिया जाता है, लेकिन डिटेल में आपको कुछ भी नहीं बताया जाता, ठीक है। यहाँ पर हम थोड़ी सी डिटेल में बात करेंगे कि ये चल क्या रहा है और इसके पीछे की असलियत क्या है।
जैसे उन्होंने एक sandeep maheshwari ने 12 दिसंबर को अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर एक वीडियो रिलीज़ की जिसका नाम था big scam exposed. ये उसका टाइटल था, वो अपलोड की और बहुत सारी ऑडियंस ने उसे देखा, जिसके अंदर वो किसी एक scam के बारे में बताते हैं, scam के बारे में बताते हैं कि कैसे लोगों को ठगा जा रहा है जो लोग बिजनेस सिखाते हैं। जैसे उसमें एक दो लड़के आते हैं, एक बताता है कि किसी यूट्यूबर ने उन्हें अपना एक कोर्स पचास हज़ार रुपये में बेचा था और उस कोर्स की कोई वैल्यू नहीं है और उसका उसे कोई फ़ायदा नहीं मिला। उनको कहा गया था कि इस कोर्स को खरीदने के बाद आप अच्छा खासा पैसा कमाने लगेंगे, आपका बिजनेस अच्छा चलेगा, आप बिजनेस करना सीख जाएंगे। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। मेरे ख्याल से वो दो लड़के थे जो अपनी अपनी बात जो उनके साथ हुआ है वो बता रहे थे और उनको दिखाया भी गया है, लेकिन कोई भी एक भी रुपया नहीं कमा पाया जैसा कि वो बताते हैं, ठीक है। और वहाँ पर जो sandeep maheshwari हैं वो उनको क्या कहते हैं कि आपको ऐसे झंझट में नहीं पड़ना चाहिए और आप ये अगर सीखना चाहते हो तो मेरे पास से सीखो, यहाँ पर सब कुछ फ्री है, ऐसा वो कहते हैं, ठीक है। उसके बाद एक और न्यूज़ आती है कि उनके पास vivek bindra का कोई मैसेज आया है, ये आया है, वो आया है। और कई ऐसे स्टूडेंट्स हैं, बहुत सारे लोग हैं जिनके साथ ऐसे scam हुए हैं बिजनेस सिखाने के नाम के ऊपर। जैसे वो चलता था ना पहले कि आपको किसी बिजनेस के अंदर एंटर होना है, फिर आपको एक ग्रुप बनाना है, पहले उसके अंदर एक इन बंदा आएगा, फिर वो दो को और जोड़ेगा, तीन को और जोड़ेगा, फिर आगे वो तीन को और जोड़ेगा। ऐसे ही चेन बिजनेस जो चलता था वो वाली सारी चीज़ वहाँ पर बताई गई है। और उन लोगों को पचास हज़ार से एक लाख तक का जो कोर्स था वो बेचा गया था, लेकिन उसका उनको कोई फ़ायदा नहीं हुआ है। और वहाँ पर sandeep maheshwari क्या कहते हैं कि आपको ऐसे लोगों के ऊपर विश्वास नहीं करना चाहिए। और ये जो कंट्रोवर्सी हुई है इसे बहुत से लोग एक्सपोज कर रहे हैं, है ना, जिसका नाम है big scam exposed. कई सारी बातें इसके बारे में की जा रही हैं, लेकिन ये है क्या? जैसे कि मैंने बताया कि ये जो sandeep maheshwari हैं या फिर vivek bindra हैं, ये दोनों ही मोटिवेशनल स्पीकर ही हैं। एक फ्री में सिखाता है, एक फीस लेता है, एक ज़िंदगी जीने की मोटिवेशन लोगों को देता है और एक व्यापार की मोटिवेशन देता है। दोनों ही मोटिवेशनल स्पीकर, ठीक है। जैसे sandeep maheshwari चलो अच्छा काम कर रहे हैं, फ्री में सिखाते हैं, और vivek bindra उसकी फीस ले रहे हैं। वो हर किसी की अपनी एक और जो वीडियो वायरल हुई है उसके अंदर sandeep maheshwari ने कहीं भी vivek bindra का नाम नहीं लिया है, ठीक है। ये सारी कहानी आपको पता है, अगर नहीं पता तो आप देख सकते हो। हम यहाँ पर असलियत की बात करने जा रहे हैं कि ये चीज़ें क्या होती हैं। नॉर्मली जो लोग, जो स्टूडेंट लाइफ में जो भी इंसान होता है, जो लोग ज़्यादा मेहनत नहीं करना चाहते, फ्री में कामयाब होना चाहते हैं, वही ऐसे स्कैम्स के शिकार होते हैं। उन्हीं को लगता है कि पैसा कमाना बड़ा आसान है, वो ऐसी चीज़ों में फंस जाते, ऐसे लोगों की बातों में आ जाते हैं। देखो, चाहे मोटिवेशनल स्पीकर हो, चाहे कोई बिजनेस कोच हो, कोई भी आपको पैसा कमाना नहीं सिखा सकता, ठीक है। बिजनेस कोच हो या मोटिवेशनल स्पीकर हो, कोई भी आपको पैसा कमाना नहीं सिखा सकता है। पैसा आता है तजुर्बे से, पैसा आता है दिमाग से, पैसा आता है अकल से। अब जाहिर सी बात है कि जो पैसा कमाना सीख रहा है, जो बातों से सब कुछ, बातों को सुनकर सब कुछ करना चाहता है, वो कभी पैसे को नहीं खींच सकता है, वो अमीर नहीं हो सकता है। व्यापार ऐसे चलता ही नहीं है। और जो न्यूज़ आ रही है जिसके बारे में इन इतना कुछ बोला जा रहा है, कहा जा रहा है कि ये scam है, ये है, वो है, ये ये न्यूज़ लगातार वायरल हो रही है, वो बस एक हवा है। लोग ऐसी चीज़ों को पसंद करते हैं, ऐसी चीज़ों के पीछे उनको अच्छी लगती हैं, उनके दिमाग को ट्रिगर करती हैं और वो ऐसी न्यूज़ के शिकार हो जाते हैं। ऐसे जो बिज़नेस होते हैं, चेन बिजनेस होते हैं, जिसमें आपको आगे आगे नए नए लोग जोड़ने होते हैं, फिर चाहे वो कोई भी किसी भी तरह का बिजनेस हो, ये बिजनेस होते ही scam है। इनको डिज़ाइन ही ऐसे किया जाता है कि सीधा कान नहीं पकड़ना है, घुमाकर पकड़ना है। सीधे पैसे कोई नहीं देगा, अगर तुम किसी से भी मांगोगे कोई तुम्हें सीधे पैसे नहीं देगा, ऐसे हाथों हाथ पैसे नहीं देगा, लेकिन घुमाकर पैसे मांगो तो सब दे देते हैं। और वहाँ पर घुमाकर पैसे मांगे जाते हैं जो चेन बिजनेस होता है। और ऐसे बिजनेस होते ही scam करने के लिए हैं। बिजनेस के बारे में मैंने एक लेक्चर रिलीज़ किया था, उसको भी तुम सुन सकते हो।
ऐसी चीज़ें बिजनेस में चलती हैं और ये नॉर्मल सी बात है। scam के नाम के ऊपर ऐसी न्यूज़ चल जाती है। लेकिन बात चाहे तुम sandeep maheshwari की कर लो, वो मोटिवेशनल स्पीकर हैं, फ्री में सिखाते हैं, और चाहे vivek bindra की कर लो, हैं ये दोनों ही मोटिवेशनल स्पीकर। जो लोग थोड़े मेहनती होते हैं उनको उनको फ़ायदा भी हो जाता है ऐसी बातों से, ऐसे लोगों से, लेकिन ज़्यादातर ये घाटे का सौदा है, इसमें से किसी का फ़ायदा नहीं होता है। जो तुम्हें बिजनेस सिखाता है, जो तुम्हें मोटिवेशन देता है। मोटिवेशन की फिलोसॉफी क्या होती है, मोटिवेशन की साइकोलॉजी क्या होती है? मोटिवेशन कभी भी तुम बाहर से नहीं ले सकते, ठीक है। मोटिवेशन एक ऐसी चीज़ है जो तुम्हें बाहर से नहीं मिलती, मोटिवेशन कमानी पड़ती है। मोटिवेशन जब तुम किसी काम को लगातार करते जाते हो, करते जाते हो, करते जाते हो, तुम्हें नए नए एक्सपीरियंस होते हैं, तो अपने आप तुम मोटिवेट होते चले जाते हो, तुम्हारा कॉन्फिडेंस बढ़ता चला जाता है। जो लोग औसतन दिमाग के होते हैं, जिनकी बुद्धि ज़्यादा काम नहीं करती है, जो बातों के गुलाम होते हैं, मोटिवेशन उनके ऊपर असर करती है। फिर चाहे वो फ्री की मोटिवेशन हो, चाहे पेड मोटिवेशन हो, चाहे बिजनेस मोटिवेशन हो, चाहे मेडिटेशन हो, या फिर कुछ भी। मेडिटेशन भी देखो पेड में पैसे लेकर लोग बेचते हैं। मोटिवेशन क्या है? आपके दिमाग के अंदर, आपके ब्रेन में डोपामिन को शब्दों से बढ़ाने का एक तरीका है। डोपामिन का ना, डोपामिन नाम का जो हार्मोन है, जो पदार्थ है, उसको बातों से बढ़ाने का नाम है मोटिवेशन। और मोटिवेशन का कोई काम नहीं होता है। मोटिवेशनल बातें सुनकर तुम्हें सिर्फ आनंद आता है, खुशी मिलती है, एक अलग ही एहसास होता है, और वो एहसास बड़ी जल्दी उतर जाता है। जैसे ही तुम मोटिवेशनल किसी स्पीकर को सुनते हो, उसकी बातें सुनते हो, थोड़ा टाइम तुम्हारे अंदर कॉन्फिडेंस आता है, तुम कॉन्फिडेंट होते हो, लेकिन धीरे-धीरे वो कॉन्फिडेंस उतर जाता है, क्योंकि तुम्हारा दिमाग तो जैसा है वैसा ही रहेगा। तुम कुछ पल के लिए मोटिवेशन भरे शब्दों को सुनते हो, कहानियों को सुनते हो, तुम सपनों में ही उन चीज़ों को जीते हो, और तुम्हें लगता है कि तुम कुछ ना कुछ बहुत बड़ा कर दोगे। जानते हो मोटिवेशन की ज़रूरत इंसान को कब होती है? मोटिवेशन की इंसान को ज़रूरत तब होती है जब वो किसी ट्रैक के ऊपर चल रहा हो, किसी रास्ते के ऊपर चल रहा हो।
ठीक है, अगर तुम कहीं जा रहे हो, तुम थक चुके हो, तो एक इंसान, चाहे वो तुम्हारा दोस्त हो, चाहे तुम्हारे पास कोई किताब हो, चाहे तुम्हारे पास कोई टीचर हो, गुरु हो, कुछ भी हो, वो तुम्हें, तुम उसे पढ़ सकते हो, तुम उसे सुन सकते हो। वो तुम्हें सलाह देता है कि यहीं पर हार नहीं मान लेती है, यहीं पर हार नहीं मान लेनी है, उठो और आगे बढ़ो, मंजिल तुम्हारा इंतज़ार कर रही है। तब मोटिवेशन की ज़रूरत पड़ती है। अगर तुम बेड के ऊपर लेटे हुए हो, वहीं पर बैठे हो और तुम सोचते हो कि मोटिवेशनल बातें सुन सुनकर तुम्हारे अंदर कॉन्फिडेंस आ जाएगा, तुम बेड से उठ खड़े होगे, तो ये थोड़े टाइम के लिए ही होती हैं ये चीज़ें, फिर तुम ज़्यादा टाइम तक एक्टिव नहीं रह सकते हो। और ये जो बिजनेस मोटिवेशन होती है, ये भी तभी काम आती है जब तुम व्यापार कर रहे हो, जब तुम अपने व्यापार को बढ़ाना चाहते हो, जब तुम व्यापार में कामयाब नहीं हो रहे हो, जो तुम पहले से कर रहे हो, ऐसी चीज़ें वहां पर काम आती। फिर चाहे वो मोटिवेशन हो, चाहे बिजनेस मोटिवेशन हो। अगर तुम्हारे पास वो वो जगह ही नहीं है यहाँ पर तुम काम कर रहे हो, है ना, तुम्हारे पास ईंटें ही नहीं है, तो तुम घर किस चीज़ का बनाओगे? तुम्हारे पास वो औजार ही नहीं है जिसे तुम्हें तराशना है, तुम्हारे पास वो तस्वीर ही नहीं है जिसे तुम्हें खूबसूरत बनाना है, तुम्हारे पास वो सपना ही नहीं है जिसे तुम्हें पूरा करना है। सिर्फ बातों के गुलाम हो जाते हैं लोग, बातों में ही सपने देखते हैं, सपनों में ही बातें सोचते हैं, सपनों को देख देख कर ही, और कोई ऐसा लुटेरा आता है उनको ठग कर चला जाता है। और ऐसा ये नहीं कि अभी हुआ है, ऐसा तो कई लोगों के साथ हुआ है और आगे होना है। जो लोग कम अकल होते हैं, जिनकी बुद्धि ज़्यादा काम नहीं करती, वो ऐसी बातों में फंसते हैं। जैसे कि पीछे पंचतंत्र में हम बात करके आए हैं कि एक बैल बुद्धि होते हैं लोग, है ना, कुछ सियार बुद्धि होते हैं, कुछ शेर बुद्धि होते हैं, कुछ किसी तरह के होते हैं, कुछ किसी तरह के होते हैं। सबका अपने अपने तरीके से दिमाग काम करता है। तो मोटिवेशन जो है वो तुम्हारे दिमाग में डोपामिन को बढ़ाती है, पैदा करती है, वो भी तब जब तुम कुछ कर रहे होते हो। अगर तुम कुछ कर ही नहीं रहे तो दिमाग सुस्त पड़ा रहता है, उसे कोई हार्मोन ज़्यादा रिलीज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ना तो वो किसी चीज़ को कम करता है ना बढ़ाता है, वो जैसा है वैसा ही पड़ा रहता है। ठीक है, तो ऐसी चीज़ें, ऐसी मोटिवेशन, चाहे बिजनेस मोटिवेशन हो, चाहे सिंपल मोटिवेशन हो कि तुम कुछ कर रहे हो अपनी ज़िंदगी में, तब तुम्हें तुम्हारे काम आती हैं जब तुम किसी ट्रैक के ऊपर चल रहे हो, जब तुम तुम्हारे पास कोई लक्ष्य है। जब तक तुम्हारे पास कोई टारगेट नहीं है, लक्ष्य नहीं है, फिर चाहे वो पढ़ाई हो, कोई व्यापार करना हो, या तुम कुछ भी कर रहे हो, तब वो मोटिवेशन काम आती है। अगर तुम्हारे पास कुछ है ही नहीं तो वो मोटिवेशन काम नहीं आएगी। फ्री में ऐसी न्यूज़ चल जाती हैं, ऐसी खबरें चल जाती हैं। हालांकि वो, वो जो खबर है sandeep maheshwari और vivek bindra के नाम के ऊपर, उसमें कोई दम नहीं है, उसमें कुछ भी खास नहीं है, बस वो चल रही है। और क्यों चल रही है? क्योंकि वैसे scam कई लोगों के साथ हुए हैं। और यहाँ पर मैं तुम्हें क्या रियलिटी बता रहा हूँ कि मोटिवेशन की ज़रूरत इंसान को पड़ती है तब जब वो कर रहा हो कुछ, नहीं तो उसे ज़रूरत ही नहीं है मोटिवेशन की। और बहुत से लोग जो फ्री बैठे रहते हैं, जो कुछ करना ही नहीं चाहते, वो ऐसे motivational speakers की बातों में, ऐसे बिजनेस गुरुओं की बातों में आ जाते हैं और फिर उनको लगता है कि मैं भी पैसे देकर अमीर हो जाऊंगा, अ, कामयाब हो जाऊंगा, बड़ा व्यापारी बन जाऊंगा। लेकिन पैसे लेने से पहले वो भी तो तुम्हें बताते होंगे ना कि तुम्हें कुछ खुद भी करना पड़ेगा। ऐसे नहीं होता कि कुछ पैसे देकर तुम ये भी उम्मीद करो कि कोई तुम्हें तुम्हारा व्यापार बना हुआ, बना बनाया व्यापार तुम्हें दे देगा। कुछ ना कुछ तो करना पड़ता है। यहाँ पर मैं किसी के पक्ष में नहीं बोल रहा हूँ, यहाँ पर मैं तुम्हारे पक्ष में बोल रहा हूँ जिनके साथ ऐसी चीज़ें हुई हैं, हो गई हैं, हो चुकी हैं या आगे हो सकती हैं। जब तक तुम्हारे पास कोई टारगेट नहीं है तब तक कभी भी मोटिवेशन के पीछे भागने की गलती तुम्हें नहीं करनी है। ओके, जब तक तुम्हारे पास अपना कोई व्यापार नहीं है, तुम किसी, तुम, तुमने दुकान खोली नहीं है, ऑफ-, ऑफिस बनाया नहीं है, तब तक तुम्हें मोटिवेशन के पीछे भागने की ज़रूरत नहीं है। दिमाग किस चीज़ को हासिल करेगा, किस चीज़ को हासिल करने के बारे में सोचेगा, किसको बेहतर बनाने के बारे में सोचेगा, वही ना जो उसके पास है। जैसे तुमने देख-, देखो, एक एग्जाम्पल देता हूँ मैं, बड़ी सिंपल एग्जाम्पल देता हूँ। जैसे तुम स्कूल में जाते हो, है ना, स्कूल में जो किताबें तुम्हें दी जाती हैं या कॉलेज में जो किताबें तुम्हें दी जाती हैं, वो किताबें अक्सर हमारा पढ़ने को दिल नहीं करता। दिमाग उन किताबों से भागता है, उस जानकारी से भागता है, उस इंफॉर्मेशन से भागता है। क्यों? क्योंकि पहले से ही उसके पास है। ऐसे वक्त में क्या करने को दिल करता है? प्यार करने को दिल करता है, कोई अच्छा साथी बनाने को दिल करता है, या फिर बाहरी किताबें पढ़ने को दिल करता है। जो किताबें तुम्हारे पास हैं, जो चीज़ तुम्हारे पास है, वो तुम नहीं पढ़ते हो, तुम कुछ और पढ़ना चाहते हो। वैसे ही नॉर्मल ज़िंदगी में होता है, जो तुम्हारे पास है तुम उसको अच्छा नहीं मानते हो, जो तुम्हें मिला हुआ है उसके प्रति तुम हमेशा नेगेटिव रहते हो, और जो तुम्हारे पास नहीं है उसको लेकर तुम पॉजिटिव रहते हो।
ठीक है, ये ये इंसानी व्यवहार है। और वैसे ही कई लोगों के साथ, सिर्फ बिजनेस में ऐसा नहीं होता, मोटिवेशन में ऐसा नहीं होता, और भी कई चीज़ें हैं यहाँ पर लोगों के साथ ऐसी घटनाएं हो जाती। हम तो सिर्फ इस खबर की एग्जाम्पल ले रहे हैं। जो तुम्हारे पास है वो हमेशा तुम उसके प्रति नेगेटिव रहते हो, क्योंकि तुम्हें उसकी सारी खामियां पता हैं, उसको खो देने का डर तुम्हारे अंदर नहीं है, ज़्यादा मेहनत करके तुम्हें वो चीज़ नहीं मिली है, इसलिए तुम उसके प्रति नेगेटिव रहते हो। लोग, इंसान इंसान के प्रति नेगेटिव रहता है। लोगों को जो पत्नी मिल जाती है, जो पति मिल जाता है, जो प्रेमी प्रेमिका मिल जाते हैं, वो उनको कुछ महीने बाद अच्छे लगने बंद हो जाते हैं। वैसे ही तुम स्कूल की किताबों के साथ करते हो, वैसे ही तुम अपनी ज़िंदगी के साथ करते हो, वैसे ही तुम अपने व्यापार के साथ करते हो, पैसे के साथ करते हो, इच्छाओं के साथ करते हो। जैसे प्यार में क्या होता है, जब तुम अपनी गर्लफ्रेंड को पूरी तरह जान लेते हो तो तुम्हें वो जो तुमने सपनों में सोचा होता है उससे थोड़ी कम लगनी शुरू हो जाती। या फिर जैसे लड़कियां हैं, जैसे उनका प्रेमी होता है उनको वो कम लगना शुरू हो जाता है। वैसे ही स्कूल की किताबें, वैसे ही नॉर्मल ज़िंदगी, पेरेंट्स, दोस्त, सब कुछ तुम्हें कम लगना शुरू हो जाता है। उनकी कोई अहमियत नहीं होती क्योंकि कोई लक्ष्य नहीं होता। तो ये चीज़ हर जगह फिट होती है। मोटिवेशन की ज़रूरत तुम्हें तभी होती है जब तुम्हारे पास कोई टारगेट हो, जब तुम कहीं पहुंचना चाहते हो। अगर तुम्हारे पास टारगेट नहीं है तो ऐसी चीज़ें होती रहेंगी। पहले टारगेट खोजो, उसके बाद मोटिवेशन की ज़रूरत पड़ती है।